आईए दिन सोशल मीडिया पर तस्वीरे वाइरल होती रहती हैं मगर उसमें से कुछ तस्वीरे सच भी नहीं होती है जैसे कुछ दिनों से सोशल मीडिया पर ऐसी कई फोटोज वाइरल हो रही हैं जिन्हें देखकर यह कहा जा रहा है कि चेकिग के नाम पर लोगों को कुछ ऐसे टच किया गया कि पैसेंजर्स शर्मिंदा हो गए थे मगर इसका पूरा सच कुछ और ही है जो आज हम आपको बताएंगे दरसल जो तस्वीरे वाइरल हो रही है जिसमें पैसेंजर्स शर्मिंदागी जेल रहे हैं उन फोटो का वो सच नहीं है जो मीडिया बता रहा है बलकि सच कुछ और ही है यह तस्वीरें अमेरिकी एइपोर्ट्स पर क्लिक हुई हैं वैसे भी एइपोर्ट को काफी सेंसिटिव एरिया माना जाता है इसी वजह से यहां सेक्यूरिटी होती है हमेशा आतनक्वादियों के निशाने पर एइपोर्ट होते हैं इस सब को देखते हुए सुरक्षा के लिए लोगों की काफी अच्छे से जाच की जाती है खासकर अमेरिकी एपोर्ट्स पर सेक्यूरिटी चेकिंग काफी टाइट होती है यहां आने वाले पैसेंजर्स भले ही कितने भी बड़े अधिकारी हों उन्हीं भी सेक्यूरिटी चेकिंग से गुज़ना ही पड़ता है अमेरिका के ट्रांस्पोर्टेशन सेक्यूरिटी अड्मिनिस्ट्रेशन यहां आने वाले हर पैसेंजर्स के कपड़े तक उतरवाकर सेक्यूरिटी चेक करते हैं ऐसा सुरक्षा की ग्रिष्टी से करना जरूरी भी है चूंकि अमेरिका जैसा देश आतनकवादियों के निशाने पर रहता है इसलिए यहां चाहे अधिकारी हो या नॉमल इंसान सभी को इस प्रक्रिया से गुज़ना पड़ता है आपका बता दे इन तस्वीरों को काफी गलत है दिन के साथ मीडिया द्वारा परोसा जा रहा है कहा जा रहा है कि सेक्यूरिटी के नाम पर लोगों को गलत धंग से चुआ जाता है जो की एकदम गलत है